दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana में चुनाव है, haryana के साथ साथ जम्मू कश्मीर में भी चुनाव है। haryana के अंदर जहां एक ही चरण में चुनाव होना है, एक अक्टूबर को वोटिंग होगी, वहीं जम्मू कश्मीर में तीन चरण में मतदान होना है। दोनों चुनावों को लेकर कुछ सिमिलरिटी हैं, कुछ समानताएं हैं और समानता एक महत्वपूर्ण तो है भारतीय जनता पार्टी में। भारतीय जनता पार्टी के अंदर एक बड़ी महत्वपूर्ण समानता ये है जम्मू कश्मीर और haryana के चुनाव को लेकर कि जम्मू कश्मीर के चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी की सीईसी की बैठक हुई। सीईसी की बैठक के अंदर कुछ नाम तय हुए, उन नामों को डाला गया सोशल मीडिया एक्स पर, लिस्ट जारी की गई, 45 नाम थे उसके अंदर। जब वो 45 नाम डाले गए तो उसके बाद में जम्मू कश्मीर के अंदर भारतीय जनता पार्टी की जो इकाई थी उसके अंदर कहीं ना कहीं कुछ विरोध, कुछ विद्रोह, कुछ बगावत, कुछ आ, लोगों की कंट्रोवर्सीज, कुछ क्रिटिसिज्म, सब कुछ चला और उसके बाद में एक घंटे बाद उस लिस्ट को वापस ले लिया गया। फिर भारतीय जनता पार्टी ने दोबारा लिस्ट दी और जो दोबारा लिस्ट आई उसके अंदर 45 नाम नहीं थे, फिर उसके अंदर 15 नाम दिए गए। haryana को लेकर भी कुछ ऐसा ही है। haryana को लेकर आप माने ऐसा है कि अभी हाल ही में उनतीस तारीख को एकादशी के दिन बैठक हुई। उससे पहले तमाम बैठकें हुई, गुड़गांव में हुई, दिल्ली में हुई, छोटी टोली की हुई, बड़ी टोली की हुई। तमाम बैठकों के बाद में वो बात पहुंची सीईसी के अंदर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बैठे, देश के गृह मंत्री अमित शाह बैठे, जेपी नड्डा बैठे, मनोहर लाल बैठे, राव इंद्रजीत सिंह बैठे, कृष्णपाल गुर्जर बैठे, नायब सिंह सैनी बैठे, मोहनलाल बड़ौली बैठे और तमाम धर्मेंद्र प्रधान बैठे, विप्लव देव बैठे, सतीश पूनिया बैठे, सुरेंद्र नागर बैठे और तमाम जो सीईसी के सदस्य हैं वो सब बैठे। सीईसी के साथ में haryana के पदाधिकारी भी बैठे। लगभग तीन घंटे तक मंथन चलता रहा और मंथन के दौरान नाम छन छन के बाहर निकलते रहे। वो उस बैठक के अंदर मंथन हुआ था या बैठक में से उन नामों को बाहर निकाला गया। पलवल जिले के चार नाम उसके अंदर निकले। पलवल विधानसभा क्षेत्र के लिए गौरव गौतम का नाम निकला, होडल विधानसभा क्षेत्र के लिए हरेंद्र रामरतन का नाम निकला, हथीन विधानसभा क्षेत्र के लिए मनोज रावत का नाम निकला और प्रथला विधानसभा के लिए दीपक डागर का नाम निकला। फरीदाबाद का नाम उसके अंदर कोई सामने नहीं आया स्पष्ट। तमाम टीवी हो चाहे वो अखबारों के पोर्टल हो, नाम रेंगते रहे। जिसका जो मन किया उसने वो नाम चलाए, जिसके मन में जो आया वो नाम चला। और तमाम पोर्टल्स ने, जो पोर्टल्स में रिपोर्टर्स हैं, उन्होंने, सबके अपने सोर्स होते हैं, उनके भी सूत्र होंगे ज़रूर, उन्होंने उन सोर्स के आधार पर कह दिया कि पचपन नामों पर मोहर लग गई।
और उन पचपन नामों पर जो मोहर लगने की बात चली उसकी पुष्टि कर दी गब्बर ने। और तो कोई नेता बीजेपी का नहीं बोला, लेकिन गब्बर बोले, अनिल विज। अनिल विज बोले कि पचपन नाम हमने तय कर दिए हैं और सारे विनिंग हैं। ये नहीं बताया कौन से नाम तय कर दिए, ये नहीं बात हुई। लेकिन वो जो नाम चलते रहे उसके बाद में मंथन का दौर फिर शुरू हुआ। कार्यकर्ताओं से, आरएसएस से, जनता से, मीडिया से, सोशल मीडिया से तमाम मंथन शुरू हुआ। जो मैं आपको बता रहा था जम्मू कश्मीर का मैटर सारा, कि जम्मू कश्मीर की लिस्ट सोशल मीडिया एक्स पर डाली गई, उसके बाद वो हटा दी गई। haryana को लेकर तो कोई लिस्ट डली ही नहीं। जितने भी नाम चले तमाम सोशल मीडिया के और जो तमाम बड़े बड़े एंकर लोग खड़े होते हैं उनके थे, उनकी दिमागी सोच थी, उनकी दिमागी सोच थी। उनको लग रहा होगा कि भाई अगर विप्लव कुमार देव बैठे हैं तो उन्होंने फलाने का नाम कहा होगा, कृष्ण पाल गुर्जर ने इनका नाम कहा होगा, मनोहर लाल जी ने इनका नाम कहा होगा। मतलब मैं ये समझता हूं कि वो सबकी अपनी अपनी सोच थी, उस सोच के आधार पर वो नाम रेंगते रहे सोशल मीडिया पर। मैं आपको एक बात और दोस्तों जोड़ता चलूं, जो ये टिकट का संकट होता है या टिकट की टकटकी होती है या टिकट की टिक-टिक होती है, वो कहते हैं ना कि इंतज़ार की घड़ियां लंबी होती हैं, तो इंतज़ार की लंबी घड़ियां थी। तमाम नाम जब चल रहे थे तो कहीं आतिशबाजी होने लगी, कहीं लड्डू बंटने लगे, किसी ने हलवा पूड़ी बांट दिया कि भैया हमारे नेताजी की टिकट हो गई। अब उस सारे घटनाक्रम को हुए अब तीसरा दिन है आज, यानी कि उनतीस तारीख की रात को जो सब चला था, आज इकतीस तारीख है। और समय बीतते बीतते वही तमाम जो सोशल मीडिया पर पोर्टल्स थे उन्होंने अपनी खबरें वापस लेनी शुरू कर दी। मैंने आपको कहा था अपने कल के वीडियो में भी कि किसी भी सोर्स ने, किसी भी अधिकृत सूत्र ने, और जब तक अधिकृत जानकारी नहीं आ जाती तब तक नहीं कहा जा सकता। और उससे पहले, क्योंकि ये तो सोशल मीडिया का युग है और इस सोशल मीडिया के अंदर पत्रकारों की कमी भी नहीं है। आपको तमाम जिन लोगों का हम किसी पर क्रिटिसाइज नहीं कर रहे, लेकिन ये जरूर है कि जिनका कोई पत्रकारिता से कभी वास्ता भी ना रहा हो, वो भी सोशल मीडिया पर आपको तमाम haryana की नब्बे की नब्बे सीटें, किसी को नब्बे नाम ध्यान हो या ना हो, हो सकता है नब्बे के बजाय सौ नाम भी दे दें, सूची जारी कर सकते हैं अपनी। खैर, अब बात ही आ जाती है कि आखिर क्या भारतीय जनता पार्टी को ये प्रयोग कर रही है। एक प्रयोग जम्मू कश्मीर में हुआ, दूसरा प्रयोग क्या ये haryana में ये भी प्रयोग था कि कुछ नाम निकाल दिए जाएं बाहर और उसके नामों के बाद में देख लिया जाए कि कौन से दूल्हे के लिए बाराती ज़्यादा तैयार होते हैं, और या फिर क्योंकि राजनीति के अंदर जो दूल्हा सजता है, सेहरा सजा करके, मोर सजा करके, घोड़ी पे बैठ करके जो तैयार होता है, वो वधू के वरण के लिए होता है। और राजनीति के अंदर जो वधू है वो है जीत, क्योंकि कुर्सी तक पहुंचने के लिए, सत्ता पाने के लिए विधायकों का जीतना, नेताओं का जीतना जरूरी है।
शायद भारतीय जनता पार्टी ने सोच लिया हो कि स्वयंवर हो जाएगा, नाम छोड़ दिए जाएं, अगर जनता वरण कर लेगी तो फिर उनको दूल्हा बना के भेज दिया जाए और जनता वरण नहीं करेगी तो फिर दूसरे भेज दिए जाएं। मैंने भी आपको 45 नामों की एक सूची जारी की थी, आप इसे देख सकते हैं। हमने आपको बताया था कि संभावित नाम ये है, हमने बिल्कुल नहीं कहा था कि इन पर मोहर लग गई है। और जो मैंने आपको नाम बताए थे ये सीईसी की बैठक से पहले बताए थे। और अब जो चर्चाएं चल के आ रही हैं, जो बातें छन के निकल रही हैं बाहर, मेरी भी भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े नेताओं से बातचीत हुई। आज भाजपा के तमाम बड़े नेताओं के फ़ोन लगभग दोपहर को दो बजे से लेकर के और बंद आ रहे थे। दोपहर को दो बजे से फ़ोन लगभग, मैंने कई नेताओं के फ़ोन मिलाए, बंद आ रहे थे, स्विच ऑफ थे और या उनका फ़ोन not reachable था, यानी कि या तो एरोप्लेन मोड पर डाला हुआ था या स्विच ऑफ कर रखा था। और राजनीतिक सूत्रों से पता चला कि दिल्ली के अंदर एक बैठक का दौर चल रहा था। मैं आपको बता रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े नेताओं से मेरी बात भी हुई, जिसमें यह आया कि ये जो नाम आप चला रहे हैं तमाम Social मीडिया पर या मीडिया पर जो नाम चला रहे हैं, ये उनकी अपनी, यानी कि पत्रकारों की या जो एनालाइज करते हैं मीडिया पर, उनकी अपनी सोच है। चर्चा तो ये है कि भारतीय जनता पार्टी की सीईसी की बैठक दोबारा होगी और सीईसी की बैठक के अंदर एक बार फिर मंथन होगा सभी नब्बे सीटों पर, चाहे किन्हीं सीटों पर नाम लॉक किए गए और या फिर नहीं किए गए। जो नाम Social मीडिया में और मीडिया में और तमाम जगह रेंग रहे हैं उन पर भी चर्चा होगी, क्योंकि राजनीतिक सूत्र ये भी बताते हैं कि जिन नामों को चलाया गया उनकी अब रिपोर्ट ली जा रही है कि ग्राउंड रिपोर्ट क्या है उनकी। अगर इनका नाम चला, क्योंकि जिसका नाम चल गया हो तो फिर उसके लिए इलाके में माहौल बनना जरूरी है। और बताया जा रहा है कि उनकी रिपोर्ट मंगाई जा रही है, इनकी रिपोर्ट क्या है, और उसके आधार पर फिर अगला फैसला होगा। तो इसका मतलब आप तय मान लें कि कोई भी नाम तय नहीं हुए। अगर जिनके पक्ष में कोई रिपोर्ट या विपक्ष में जो भी बात होगी, जो भी कैंडिडेट्स के नाम चलाए जा रहे हैं, जिसके द्वारा भी चलाए जा रहे हैं, तो उसके बाद में एक बार फिर से वो रिपोर्ट जाएगी, ग्राउंड रिपोर्ट जाएगी, आधिकारिक रिपोर्ट जाएंगी। मनोहर लाल जी पिछले दिनों कह रहे थे, एक बार मैं उनसे मिला था कि उन्होंने कहा कि हमारे पास अब कई सोर्स हैं। जब हम सत्ता में नहीं होते थे तो फिर तो हमारे पास अपने ही सोर्स थे। अब वो कहते हैं हमारे पास सीबीआई, सीआईडी भी है, हमारे पास आईबी भी है, यानी कि ये सभी गुप्तचर संस्थाएं हैं जो सरकारों के लिए काम करती हैं। और इसके साथ साथ तमाम एजेंसीज हैं सर्वे करने के लिए, तमाम मीडिया पैनलिस्ट हैं सर्वे करने के लिए। और जब ये नाम छोड़ दिए गए तो फिर उन पर फिर मंथन होगा। बीजेपी ने जम्मू कश्मीर के अंदर जो नाम दिए वो लगभग पैरेलल नाम आए कांग्रेस के और भाजपा के। जो कांग्रेस गठबंधन वहां पर है उमर अब्दुल्ला की पार्टी के साथ, फारूक अब्दुल्ला की एनसीपी के साथ, और उसके पैरेलल ही भारतीय जनता पार्टी के नाम भी आए। मैं आपको एक बात और यहाँ पर जोड़ दूं दोस्तों ज़रूर, कि अभी तो इन सब के बीच में भारतीय जनता पार्टी में बहुत कुछ चल रहा है। जयंत चौधरी की मुलाकात भी मायने रखती है अमित शाह के साथ में कि क्या कोई गठबंधन की बात भी चल रही है राष्ट्रीय लोकदल के साथ। इसके साथ साथ ही गोपाल कांडा के भी लगातार बैठकों के दौर कभी मनोहर लाल जी से, कभी धर्मेंद्र प्रधान से, कभी तमाम नेताओं से जारी हैं। और आप मान करके चलें कि चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस, इस चुनाव के अंदर जो 2024 का विधानसभा चुनाव है, ये तलवार की धार पर है। मैंने आपको कल दो वीडियो शेयर किए, हमने आपको बताया था उसके अंदर भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी कि आखिर कौन से नेता ने वो नाम लीक किए और किस सोच के साथ लीक किए गए। और मैंने आपको कांग्रेस का भी बताया था कि भले ही बात सारी तमाम बातें चल रही हों कि दो बार चुनाव जीतने वाले के दो बार हारने वाले, ये वो तमाम बातें, दोनों पार्टियों का एक फॉर्मूला है, केवल विनिंग, और विनिंग कैंडिडेट्स पर दोनों पार्टियां दाव लगाएंगी। मैं आपको बता दूं कि इस चुनाव के अंदर संभवतः जो लग रहा है, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी है चाहे वो कांग्रेस है, अपना पराया, मेरा तेरा, इसका उसका, इसकी सूची उसकी सूची, इन सबको दोनों पार्टियों के हाईकमान ज़्यादा तवज्जो नहीं देने वाले। और केवल एक बात रहेगी कि विनिंग इज गेटिंग, यानी कि जो चुनाव जीत सकता है वो टिकट लेगा। और संभवतः अब कल यानी कि एक तारीख को कल भारतीय जनता पार्टी की जींद में रैली है, अमित शाह की रैली है, प्रधानमंत्री मोदी का भी एक कार्यक्रम है। संभवतः कल यानी कि एक तारीख को या दो तारीख को भारतीय जनता पार्टी की सीईसी फिर से बैठेगी और सीईसी यानी कि सेंट्रल इलेक्शन कमेटी एक बार फिर लगातार जो छोटी बड़ी टोलियों के मंथन चल रहे हैं, वो मंथन के बाद में विष निकलेगा या अमृत निकलेगा, वो पेश किया जाएगा और उसमें से फिर छनेगा कि उस अमृत को तैयार किया जाए जिसको छका करके जीतने वाले कैंडिडेट निकाले जाएं। आपको क्या लगता है कि क्या भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों पार्टियां आपकी बार टिकट वितरण में अतिरिक्त सावधानी बरत रही हैं? क्योंकि 10 साल की भारतीय जनता पार्टी की सरकार जिसके लिए ज़रूरी है, जिसके लिए चैलेंज है कि एक बार हैट्रिक कैसी मारी जाए, तो फिर कांग्रेस के लिए चैलेंज है कि 10 साल के सूखे को कैसे ख़त्म किया जाए। आपको क्या लगता है कब तक हो सकता है दोनों पार्टियों का टिकट वितरण? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।